भारतिय जनता पार्टी की संसदिय बोर्ड की बैठक आदर्निय प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोदी जी के उपस्थिती में और सभी संसदिय बोर्ड के सदस्यों के बीच में हमारी आज बैठक हुई और हम सब लोग जानते हैं कि 15 जून को राष्ट्रपती के चुनाओं की अधिसूशना जारी हुई थी और उसी समय ये अधिकृत किया गया था पार्टी की ओर से कि हमारे वरिष्ट नेता भारत के रक्षा मंत्री शी राजनाज सिंग जी और मैं पार्टी के अधिक्ष के रूप में विभिन घटक दलों से और हमारे जो यूपिये के पार्टीयां हैं उनके नेता उनके साथ हम बातचीत करें और बातचीत करके राष्ट्रपती के चुनाओं के लिए सर्वसमत्ती बनाते हुए हम आगे बढ़ें हमारे आधरनियव राजनाजी ने यूपिये के घटक दलों के नेताओं के साथ बातचीत की कुछ के साथ उन्होंने बातचीत की कुछ के साथ हमने बातचीत की बातचीत का दौर चलता रहा लेकिन कोई सर्वसमत्ती पर आने की बात हो नहीं पाई और नामों की चर्चा के बारे में भी कोई सरसमती नहीं हो पाई और आज हम जानते हैं कि UPA ने अपना राष्ट्रपती का प्रत्याशी घोशित कर दिया है इसलिए आज की बैठक में हम सब लोग जो संसदिय बोर्ड के सदस्य थे सब इस मत के आए कि भारतिय जनता पार्टी एंडिये अपने सभी घटक दलों के साथ बातचीत करते हुए हम राष्ट्रपती चुनाओं के में अपना प्रत्याशी घोशित करें क्योंकि UPA ने घोशित कर दिया हम चाहते थे कि सरसमती से कैंडिडेट आए क्योंकि राष्ट्रपती का चुनाओं सरसमती से होता है तो अच्छा रहता है तेकिन इस प्रकार का उन्होंने जब कैंडिडेट घोशित कर दिया तो हम लोगों ने आज बैठक में हमारे अपने एंडिये के घटक के लोगों के साथ बातचीत करते हुए और लगभग बीस नामों पर हमारे हाँ लंबे दौर की चर्चा हुई और चर्चा में सब लोगों के साथ बातचीत करते हुए एक सरसमती इस बात पर बनी कि सभी नामों पर चर्चा हुई विस्त्रिक चर्चा हुई लेकिन कुल मिला करके ये बात सामने आई कि हमें प्रत्याशी के रूप में कोई पूर्व से ढूनना चाहिए भारत के पूर्वी क्षेत्र से ढूनना चाहिए और हो सके और हमारा प्रयास हो महिला को हमको स्थान देना चाहिए और आज तक कोई आदिवासी ट्राइबल प्रत्याशी राष्ट्रपती के रूप में नहीं आया है इसलिए हमें ट्राइबल पर और पहली वार कोई ट्राइबल को अंडिये के तरफ से हम कैंडिडेट बना सकेंगे ऐसा संसधिय बोर्ड, पारलिमेंटरी बोर्ड का मत था और इसलिए श्रीमती द्रावपदी मुर्मू इनको राष्ट्रपती का प्रत्याशी घोषित किया गया है NDA की तरफ से और हम सब जानते हैं कि शिमति द्रौपदी मुर्मू जैसे राधा कृष्णन जी शिक्षा से जुड़े हुए थे सरपली राधा कृष्णन राष्ट्रपती के रूप में उसी प्रकार द्रौपदी जी का भी जीवन अजीवन शिक्षा से जुड़ा रहा और व वो टीचर के रूप में शिक्षक के रूप में उन्होंने अपना जीवन प्रारंब किया पाद में वो काउंसिलर भी बनी और वाइस चेर परसन रायरंगपूर की बनी और उसके बाद उन्होंने एक लंबा अर्सा विधायक के रूप में देखा और विधायक के रूप में वो मंत्री बनने का भी उनको स्वभागी मिला उन्होंने सरकार में मंत्री के रूप में भी गौर्मेंट अफ उरिशा में ट्रांसपोर्ट, कॉमर्स, एनिमल हजबंडरी मिनिस्ट्री और फिश्रीज मिनिस्ट्री को भी उन्होंने सभाला और सबसे अच्छी बात ये भी रही कि उन्होंने नीलकंट अवार्ड फॉर बेस्ट MLA 2007 का वो अभी उन्होंने अरजित किया उनको मिला और बाद में वो 2015 से लेकर 2021 तक जारखंड स्टेट की गवर्नर रही तो इस तरीके से उनका राजनितिक जीवन रहा है एक बहुत ही समवेदनशील महला नित्री जुन्होंने शिक्षा से अपने आपको जोड़ करके जीवन में आगे बढ़े और जो जो जिम्मेवारियां उनको दी गई उन्होंने बहुत उत्तम तरीके से उसको निभाया है इसलिए NDA ने और NDA के सभी घड़क दलों के साथ बादचीत होते हुए आज संसतिय बोर्ड ने स्रीमती द्रौपदी मुर्मू को अपना राष्ट्रपती के कैंडिडेट के रूप में घोशित किया है बाकी जानकारियां और डीटेल हम देंगे उनका बायडाटा आपको अटैच कर दिया जाएगा यही घोशना मुझे करनी थी यह भी सब डीटेल्स वर्काउट होगा हम लोग उसके दृष्टी से चर्चा करेंगे लेकिन घोशना होई है यह मैं जाने बहुत बहुत धन्यवादा